तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel all rounder review पे। तो मैं हूं आपका अपना सचिन फैनी, हाजिर हूं आपके साथ एक नए वीडियो में। तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे नेक्सॉन ईवी और नेक्सॉन का फेसलिफ्ट के बारे में। इंडियन मार्केट में नेक्सॉन जो कार है काफ़ी वैल्यू फॉर मनी आपको देखने को मिल जाती है और ईवी ने तो सब जगह तहलका मचा ही रखा है। तो तो आज नेक्सॉन के बारे में हम पूरा डिटेल review या डिटेल पूरी इन्फॉर्मेशन आपको देंगे, तो वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहें। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। सबसे पहले बात करते हैं इसके लुक्स की। लुक्स को काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस कर दिया है और जो फेसलिफ्ट एक जनरेशन चेंज इसका नहीं किया है, लेकिन इसको थोड़ा छोटा मोटा फेसलिफ्ट टाटा ने देने की कोशिश की है। काफ़ी अच्छा इसका डिज़ाइन देखने को मिल जाता है। अब की बार जो पहले की नेक्सॉन है उससे ज़्यादा आपको तकड़ा डिज़ाइन देखने को मिलता है। इसमें नए वेरिएंट्स भी लॉन्च किए हैं टाटा ने, पहले से ही भी इसमें काफ़ी ज़्यादा वेरिएंट्स थे और अब और वेरिएंट इसमें लॉन्च कर दिए हैं। तो पहले से काफ़ी ज़्यादा अच्छी आपको देखने को लगी। इंटीरियर और एक्सटीरियर में काफ़ी ज़्यादा बदलाव किए गए हैं और इसकी जो जगह थी, जो फिट एंड फिनिश थी, उसको भी अब की बार आपको सही देखने को मिलेगी। तो सबसे पहले बात करते हैं इंजन ऑप्शन की। तो इसमें आपको दो इंजन ऑप्शन देखने को मिलेंगे। 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन 3 सिलेंडर के साथ, जो कि प्रोड्यूस करेगा अट्ठासी बी एच पी, एक सौ सत्तर न्यूटन मीटर का टॉर्क, साढ़े सत्रह सौ से लेकर चार हज़ार आर पी एम तक। और एक आपको 1.5 लीटर डीजल इंजन मिलेगा 4 सिलेंडर के साथ में, जो कि प्रोड्यूस करेगा चौरासी पॉइंट पाँच बी एच पी, दो सौ साठ न्यूटन मीटर का आपको इसमें टॉर्क देखने को मिलेगा, जो कि आपको पंद्रह सौ से लेकर साढ़े सत्ताईस सौ आर पी एम तक देखने को मिलेगा। इसमें आपको मल्टी ड्रिवन मोड देखने को मिलेंगे, इको सिटी स्पोर्ट जैसे जो आपको पहले मिलते थे वही मोड आपको देखने को मिलेंगे। इसमें आपको पेट्रोल में 5 speed manual transmission, 6 speed manual और ऑटोमेटिक और 7 स्पीड डीसीए ट्रांसमिशन देखने को मिलेगा। आपको डीजल में 6 स्पीड मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन ही देखने को मिलेगा। लंबाई चौड़ाई की इसकी बात कर लें तो इसमें लेंथ आपको उनचालीस सौ पचानवे एम एम देखने को मिलेगी, जबकि चौड़ाई अठारह सौ चार एम एम है और इसकी जो हाइट है सोलह सौ बीस एम एम और इसका जो व्हील बेस है वो आपको चौबीस सौ अट्ठानवे एम एम का देखने को मिलेगा। ग्राउंड क्लियरेंस दो सौ आठ एम एम काफ़ी ठीक ठाक ग्राउंड क्लियरेंस है, आप थोड़ी बहुत ऑफ रोडिंग इससे कर सकते हो। या कि बूट स्पेस की बात कर लें तो आपको इसमें तीन सौ बयासी लीटर का बूट स्पेस देखने को मिलेगा। रियर में आपको ड्रम और फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाएंगे। इसमें आपको अब की बार जो वेरिएंट हैं वो कुछ इस प्रकार देखने को मिलेंगे: smart, smart plus, pure, smart plus S, pure S, creative और फियरलेस। ये वेरिएंट्स की आपको लिस्ट देखने को मिलेगी। और इसकी जो प्राइसिंग रखी गई है अब की बार काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रखी गई है। आठ लाख दस हज़ार से लेकर बारह लाख नब्बे हज़ार तक आपको इसकी प्राइस देखने को मिलेगी। और इसकी ईवी की जो प्राइस है वो थोड़ी बहुत ज़्यादा हो सकती है। अब बात करते हैं इसके इंटीरियर की। इंटीरियर में बात करने से पहले इसकी टायर सेक्शन की बात कर लें तो इसमें आपको दो प्रकार के टायर सेक्शन देखने को मिलेंगे। आपको पचानवे साठ आर सोलह के तो स्मार्ट और प्योर में देखने को मिलेंगे और दो सौ पंद्रह साठ आर सोलह के आपको क्रिएटिव और फेयरलेस में टायर सेक्शन देखने को मिल जाएंगे। फ्यूल टैंक की आपको चौवालीस लीटर की कैपेसिटी देखने को मिलेगी। और आपको अब बात करते हैं इंटीरियर की। थ्री टोन में आपको डैशबोर्ड देखने को मिलेगा, six air bag, e call, B call जैसे safety feature, three sixty camera, front parking sensor, blind view monitoring और आपको इसमें काफ़ी ज़्यादा सेफ्टी हिसाब से आपको पहले भी नेक्सॉन में कोई कमी देखने को नहीं मिलती थी। टाटा ने इसको ही सबसे ज़्यादा पॉपुलर किया था और टाटा का जो टॉप सेलिंग प्रोडक्ट यही रहा है इंडियन मार्केट में और इसने ही लोगों को जो सेफ्टी की तरफ जागरूक किया था। इसमें आपको सेफ्टी के तौर पे T P M S, auto headlamp और रेन सेंसिंग वाइपर देखने को मिल जाते हैं। फ्रंट में आपको एलईडी फॉग लैम्प, पूरा एलईडी का सेटअप देखने को मिलता है। एलईडी में आपको टर्निंग इंडिकेटर और जो टर्निंग इंडिकेटर है वही आपको डीआरएल्स के काम, डीआरएल्स का काम भी वही आपको करेंगे। इसमें आपको वॉइस असिस्ट, इलेक्ट्रिक सनरूफ देखने को मिल जाती है। जेबीएल के आठ स्पीकर के साथ में सबवूफर का सेट देखने को मिल जाता है। एप्पल कारप्ले की वायरलेस कनेक्टिविटी देखने को मिल जाती है, नेविगेशन डिस्प्ले देखने को मिल जाती है आपको। इसमें आपको पेडल शिफ्टर देखने को मिलते हैं, मल्टी ड्रिवन मोड जैसा कि मैंने आपको पहले बताया वो भी आपको देखने को मिल जाते हैं। वेंटिलेटेड सीट और एयर प्यूरीफायर जैसी भी आपको इसमें सुविधा देखने को मिल जाती है। और आपको इसमें cool glove box, rear AC vent, full electric temperature control, LED, जो आपको जो हेडलैम्प देखने को मिलती है और जो टेल लैम्प है वो आपको वेलकम फंक्शन के साथ में देखने को मिलेंगी, वेलकम और गुड बाय फंक्शन के साथ में देखने को मिलेंगी। अब की बार ये आपको जो नेक्सॉन है उसमें आपको नया देखने को मिलेगा। डुअल टोन में आपको रूफ देखने को मिलेगी और इसमें दो स्पोक स्टीयरिंग व्हील एडजस्टमेंट देखने को मिलेगा। इल्यूमिनेटेड लोगो आपको जो स्टीयरिंग व्हील पे देखने को मिलेगा और 10.25 इंच की आपको टच स्क्रीन और 10.25 की इंच की ही आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिलेगा। तो ये थी टाटा की न्यू नेक्सॉन, नेक्सॉन का फेसलिफ्ट। और जल्द ही मैं इसके लिए आपको एक डेडिकेटेड वीडियो भी जल्द ही लाऊंगा। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और वीडियो में ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल All Rounder Review को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मिलते हैं किसी और नई कार के साथ एक नई वीडियो में। जब तक keep watching, keep supporting to All Rounder Review. धन्यवाद।